ये श्रीमान मरेद मुदी साफ 2014 में जब चुनाव लड़ने आये उस समय एक गाना इन्होंने चलवाया था सकी सही है तो गोहती कमात मेहंगाई डायन खाये जाती है क्या मेहंगाई डायन अब इनकी डार्लिंग होगी क्या अब मेहंगाई डायन नहीं दिखुदी है इन सब्सक्तों को दूर तक जाना चीए अब डायन नहीं रे गई हो मेहंगाई अब विश्व सुन्द्री हो गई है नहीं मुदी साब के इसी पर जीत क्या थे मेहंगाई हो इसके मेरा ये गईना है कि एक राजनेता एक आधर्श होता है उधारन प्रस्थूत करने हाला होता मैंने कहा कि मैं प्रभारीमंट्टी कई बरसे या रहा लेकिन मैंने कभी भी इस तरह का विभार करने की कोशीच भी नहीं की यदि मुझे में सत है, मेरी पोश्टरता है, उस भगवान को मुझे कुछ फल देना है, तो मैं यहां बेटके भी उसकी अराजना करूँ, तो देता अपर ये सर्व सक्तिमान बनने के चक्कर में, चोबे जी, छबे जी बनने बंगाल कहते, तूबे जी बनके आगए, वहां प पर यहीं आजा, पर यह गलत है, धार्मिक भावनाओं को आद करना, अच्छी बात नहीं है, अपने शक्ति का घमण दिखाना, यह अच्छी बात नहीं है, भगवान में इतना सत है, जी आपका मन पवित्र है, तो आपको कहीं भी आचिरवाद देने कमी नहीं है, बहुत कर अर्पो के प्राफिट उसको बेच रहे हो, तो नरेंद मुदी तो अडानी और अम्मानी के बना होगा, एक दिन ऐसा भी आएगा, कि दिल्ली में एक बोड लगा जेगा, नरेंद मुदी इंडिया फार तेल, इन आजमी का वरुसत, पाखंडी, दोनों पाखंडी, वो पाखंड फेलान में दोनों पीछे नहीं रहते हैं, कभी आशू बहाने लग जाता है सिवराज, कभी केलाज खुद के गाड़े पे पत्थर फिकवा लेता है, और मेरे जान का खत्रा गंगाल में, वो तमाम भारी हो ले लेता है, जेट स पाखंडी, अंतरमन दोनों का इतना एक दूसर के पत्थी काला है, कि तुम कितने भी हाज उठागे गाने गालो, तुमारे सम्मन्द, क्योंकि दो ही सत्ता लोलूप हैं, दोनों पद लोलूप हैं, जैसे ही मोका मिले एक दूसर को डाज देने में, पीछे नहीं अटते हैं हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं, अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद